हेलो दोस्तो वेलकम टीनल टेक एंड वेलकम टीन वीडियो दोस्तो आज इस वीडियो के अंदर मैं बात करूंगा सेंडिस्क अल्टा फ्ले और युवेजबी 3.0 पिंड्राइब के बारे में तो दोस्तो यह कुछ इस तरह का पैकेज में हमें देखने को मिलता है और मैंने 64 दोस्तो इसका मंगवाने का में रिजन यही था इसका स्पीड दोस्तो आप यहां पर देख सकते हैं कि क्लियर यहां पर मेंसंड है कि 150 Mbps तक यह रीड़ स्पीड आपको दे सकता है और दोस्तो पैकेज की सामने की तरफ हमें इसका की फीचर्स देखने को मिल जाता है जैस इसका पर इसके नदर सेंड़िक्स सक्यूर अक्सेस करके एक स्वाफटार आपको दिखने को मिल जायगा जीलने को आप अगर यूज करेंग है और इस वीडियो के बात करोंगा और इसका मैं कॉम्पलीट स्पीड तेस्स करूंगा इसका सौफटर के थू। speed test करूंगा, file copy paste करके speed test करूंगा, USB 2.0 USB 3.0 दोनों का speed test करूंगा, और इसका जो read or write speed है, दोनों आपको speed test करके live दिखाऊंगा, तो आपको अगर ये pin drive लेना है, तो आप इस वीडियो को पूरा intact देखते रहे हैं, अगर आपको ये pin drive को शुरू करते हैं, तो दोस्तों सबसे पहले देख लेते हैं कि pin drive का overview कैसा है, तो दोस्तों ये कुछ इस तरह का package में आता है, और यहाँ से निकलते हैं, और मैंने इसका seal काट लिया है, one week चे यूज़ कर रहा हूं, तो obviously इसका seal मैंने काट चुका हूं, तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये pin drive है, ये slim sleek design है, design के मामने में ये pin drive बहुत ही अच्चा है, और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे full metal casing यहाँ पे देख गया है, और यहाँ पे यह जो 2 उसको indicate करता है, तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसका design and build quality है, ये बहुत ही अच्चा है, तो आप देख सकते हैं कि मैंने इसको गिरा भी दिया, ये कुछ नहीं होने वाला है, तो दोस्तों आप इसको कम्पीटर में connect करते हैं, देखते हैं कि इसका speed कैसा है, इसका performance कैसा है, USB 2.0 में कैसा speed देता है, USB 3.0 में कैसा speed देता है, और SSD में copy करना से इसका speed कैसा है, और दोस्तों इसका मैं complete speed टेर्स आपको दिखाना वाला हूँ, तो आप इस वीडियो को पूरा end तक देखते रहिए, तो आए दोस्तों इसको computer में connect कर लेते हैं, तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने pen drive को laptop का अंदर लगा दिया है, और pen drive का अंदर हमें 57.2 GB तक free space देखने को मिलता है, तो दोस्तों सबसे पहले देख लेते हैं कि pen drive का अंदर हमें क्या software देखने को मिलता है, तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं कि sand disk secure access करके software हमें यहां पर देखने को मिलता है, तो दोस्तो यह software को आप अगर setup करेंगे, use करेंगे तो आप अपना secure file को securely रख सकते हैं password protected करके तो दोस्तो आप अगर यह software को कैसे use करते हैं कैसे इसको setup करते हैं उसका एक video चाहते हैं तो आप comment करके बता सकते हैं मैं उसका video बना दूँगा तो दोस्तों आप हम लोग देख लेते हैं कि इस pen drive के अंदर हमें read और write speed कैसा देखने को मिलता है तो दोस्तों मैंने एक speed test किया है speed test का एक software के थूँ तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर जो speed test में हमें speed मिला है वो speed है 146.08 mbps तक read speed देता है और यह 39.1-7 mbps तक आपको write speed देता है यह USB 3.0 में मैंने लगाया था USB 3.0 port पे और USB 3.0 port में हमें यह speed मिला है और आप दोस्तों हम लोग देखेंगे कि इसमें write speed और read speed कैसा देखने को मिलता है तो दोस्तों मैंने इस pen drive को USB 3.0 port में लगा है और मैंने यहाँ पे file शिल्प किया है 532 mbps का तो दोस्तों इसको हम drag and drop करते है और इसमें write speed हमें देखने को मिलता है वो देखते हैं कैसा हमें देखने को मिलता है तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो write speed देखने को मिल रहा है यह 36, 37, 38 mbps तक हमें देखने को मिल रहा है और यह कभी-कभी 50 mbps तक भी आपको write speed देता है तो दोस्तों यह तो हो गया write speed USB 3.0 port का और इसमें read speed हम लोग check करके देख लेते हैं तो दोस्तों यही file को हम लोग harddix में copy करेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहां पर drag and drop कर रहा हूं है तो इसको मैं replace कर देता हूँ तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं कि यह कुछी second के अंदर USB 3.0 से harddix के अंदर copy हो गया तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जो read और write speed हमें देखने को मिलता है इस pen drive से वो बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है अब दोस्तों यही file को हम लोग ssd में copy करके देखेंगे उसमें हमें कैसा speed देखने को मिलता है तो दोस्तों मेरा desktop जो है c drive है वो ssd लगा हुआ है तो यही file को हम लोग cut करके उसके अंदर paste कर देते हैं तो दोस्तों आप हम लोग देखेंगे कि इसमें ssd में file transfer होने में कितना read speed यह देता है तो हम लोग यह file को यहाँ पे paste कर देते हैं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पलक जापकते ही यह file को transfer कर दिया ssd के अंदर तो हम लोग ssd से भी file transfer करके देखेंगे file को copy करके देखेंगे तो यह file को मैं copy कर रहा हूं तो copy करने के बाद यहाँ पे paste कर रहा हूं तो ssd से कैसा speed मिलता है वह हम लोग देख लेते हैं USB 3.0 port में तो दोस्तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर 35, 36, 37, 34 तक यहाँ पर speed देखने को मिल रहा है तो दोस्तो कभी-कभी यह 50 Mbps तक भी चला जाता है वह depend करता है कितना free space आपके pin drive में है और यह कितना गरम हुआ है और दोस्तो यह pin drive गरम होता है और बाद में पता हूंगा कि गरम होने के बाद इसमें क्या आपको speed देखने को मिलता है तो दोस्तो आप हम लोग इस pin drive को USB 2.0 port में लगाएंगे और उसके बाद speed टेस्ट करेंगे USB 2.0 में हमें कितना speed देखने को मिलता है read और write speed तो दोस्तो मैं इसको USB 2.0 में लगा लेता हूं तो दोस्तो मैंने इसको USB 2.0 में लगा लिया है और यह file को मैं delete कर देता हूं और delete कर देने के पास फिर से यह file को इसके अंदर copy करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कि यह same file है 532 MB का तो इसको मैं drag and drop करता हूं तो आप देख सकते हैं कि USB 2.0 में हमें 16, 15, 13 Mbps तक का speed देखने को मिल रहा है और यह USB 2.0 में हमें SI speed देखने को मिलेगा 15, 16 Mbps तक हमें speed देखने को मिलेगा उससे ज़्यादा आपको देखने को नहीं मिलेगा तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यह जो pin drive है यह इसका speed के मामले में यह अच्छा pin drive है दूसरा जो pin drive आता है USB 2.0 में आपको 2-3 Mbps तक maximum speed देता है और यह आपको 14-15 Mbps तक USB 2.0 में आपको speed दे रहा है जो कि बहुत ही आच्छी बात है तो दोस्तों आप यही फाइल को हम लोग USB 2.0 port से हम लोग hard disk में copy करके देखेंगे तो दोस्तों मैं इसको drag and drop कर रहा हूं hard disk में तो आप इसको replace कर देते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो read speed है वो hard disk की तरफ वो बहुत ही अच्छा है कुछी second के अंदर यह file transfer हो गया hard disk में तो दोस्तों इस file को हम लोग SSD में transfer करके देखते हैं तो दोस्तों SSD में transfer करने के लिए यह जो desktop में यह same file है इसको मैं delete कर देता हूं तो SSD में हम लोग copy करके देखते हैं तो इसमें जो हमें read speed देखने को मिलेगा वो आप देख लीजिए तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहां पे SSD में यह file को पलग जपकती transfer कर दिया तो आप हम लोग SSD से इसके अंदर USB 2.0 में क्या speed देखने को मिलता है वो हम लोग देखेंगे तो यही file को मैं इसमें transfer करता हूं drag and drop करता हूं तो आप replace कर देता हूं तो आप देख सकते हैं कि SSD में हमें क्या speed देखने को मिलता है तो दोस्तों वही आपको 14-15-16 Mbps तक स्पीड देखने को मिलता है SSD कापी कर रहे या फिर heart tick से कपी कर रहे तो आपको जो USB 2.0 में जो speed देखने को मिलता है वह 14-15 Mbps तक का speed देखने को मिलता है तो दोस्तों आप यह अंदर चारा लगा सकते हैं कि इसका जो speed है इस speed अच्छा है तो दोस्तों आप अगर एक speedy pen drive लेना चाहते हैं तो यह pen drive आपके लिए बहुत यह अच्छा option होगा तो दोस्तों आप हम लोग बात कर लेते हैं इसका कुछ cons के बारे में तो दोस्तों इस pen drive का जो सबसे बड़ा con है यह pen drive जल्दी से heat up हो जाता है तो दोस्तों यह जब heat up हो जाता है heat up होने के बाद इसका जो file transfer speed है read और write speed read speed में हमें कोई फरक नहीं देखने को मिलता है बट write speed में इसका speed कम हो जाता है USB 3.0 में आप अगर write speed देखेंगे यह गरम होने के बाद यह करिब 22 से 20 mbps तक speed देता है और यह जब ठंडा रहता है तो आपको 34 से 36 mbps तक का speed देखने को मिल जाता है बट यह जब गरम हो जाता है तो इसका speed कम हो जाता है तो दोस्तों यही है spin drive का कॉन तो दोस्तों आप अगर spin drive को लेना चाहते हैं आप definitely ले सकते हैं इसका जो speed है file transfer speed है यह बहुत ही अच्छा है आपको अगर large file transfer करना है इस pin drive का अंदा तो आपको जल्दी से transfer हो जाएगा तो दोस्तों आप अगर यह pin drive लेना चाहते हैं तो आप definitely ले सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में इतना वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत सुक्रिया वीडियो अगर अच्छा है तो लाइक कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ share कर दीजिए और चैनल को सब्सक्र वीडियो में तil then goodbye